हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 23 अप्रैल 2019 और ये हमारी 134वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसे आप टिक करके आंसर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में कब पृथ्वी दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 22 अप्रैल। हाल ही में 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया गया है। पर्यावरण सुरक्षा के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने और बढ़ोतरी के लिए यह दिवस हर साल मनाया जाता है। 2019 में पृथ्वी दिवस की थीम थी हमारी प्रजातियों में बचाओ। दोस्तों, इसे इंग्लिश में प्रोटेक्ट आवर स्पीसीज कहा है। पृथ्वी दिवस की स्थापना 1970 में की गई थी। तो दोस्तों, इतना आपको विश्व पृथ्वी दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री जन धन योजना में जमा राशि हाल ही में कितनी हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है 1 लाख करोड़ रुपए। हाल ही में प्रधानमंत्री जनधन खाते में जमा राशि 1 लाख करोड़ रुपए पहुँच गई है। इस योजना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया था। इसका उद्देश्य निर्धन लोगों को भी बैंकिंग सुविधा से जोड़ना है। इस योजना में कुल पैंतीस दशमलव उनतालीस करोड़ खाते खोले गए हैं। दोस्तों, आपको बता दें 50% खाते अकेले महिलाओं ने खुलवाए हैं। तो आपको इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, असमानता के अध्ययन के लिए किस संस्थान ने अमर्त्य सेन चेयर की स्थापना की है? तो इसका सही ऑप्शन है लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स। हाल ही में लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स ने अमर्त्य सेन चेयर की स्थापना की है। इस स्कूल में अमर्त्य सेन प्रोफेसर रह चुके हैं। इस अध्ययन का उद्देश्य अनुसंधान, शिक्षा और जन सहयोग की सहायता में समाज के कल्याण के लिए कार्य करना है। दोस्तों, अब बात आई है अमर्त्य सेन की, तो आपको इनके बारे में बता दें, ये एक भारतीय अर्थशास्त्री हैं और इनका जन्म 1933 में बंगाल में हुआ था। दोस्तों, उन्नीस में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में सहयोग के लिए नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित हो चुके हैं और अमर्त्य सेन को 1999 में भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो दोस्तों, इतना आपको अमर्त्य सेन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने संतोष फुटबॉल ट्रॉफी जीती है? जिसका सही ऑप्शन है सर्विसेज। हाल ही में सर्विसेज ने संतोष फुटबॉल ट्रॉफी जीती है। फाइनल में सर्विसेज ने पंजाब को एक जीरो से हराकर यह फाइनल जीता था। दोस्तों, अब बात आई है संतोष ट्रॉफी की, तो आपको इसके बारे में बता दें, ये एक फुटबॉल प्रतियोगिता है। इसमें क्षेत्रीय फुटबॉल संघ और सरकारी संस्थानों की टीमें हिस्सा लेती हैं। इसमें 31 टीमें हिस्सा लेती हैं। प्रतिवर्ष यह ट्रॉफी आयोजित की जाती है। दोस्तों, संतोष ट्रॉफी की स्थापना 1941 में की गई थी और इसे कमला गुप्ता ट्रॉफी के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको संतोष ट्रॉफी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयुष्मान भारत के अंतर्गत कितने लोग लाभार्थी हुए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है 20 लाख। हाल ही में आयुष्मान भारत के अंतर्गत 20 लाख लोग लाभार्थी हुए हैं। 23 सितंबर 2018 को इस योजना को लॉन्च किया गया था मोदी जी के द्वारा। अब तक इस योजना में तीन दशमलव जीरो सात करोड़ लोगों को ई कार्ड जारी किए जा चुके हैं। दोस्तों, अब बात आई है आयुष्मान भारत योजना की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी कहा जाता है। इसके तहत एक परिवार को प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाता है। दोस्तों, इस योजना को 444 जिलों में लागू किया गया है। इस योजना में 60% योगदान केंद्र सरकार का होगा और शेष योगदान राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा। तो दोस्तों, इतना आपको आयुष्मान भारत योजना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आओ खेलें बोट प्रतियोगिता कहाँ आयोजित की जा रही है? तो इसका सही ऑप्शन है कटनी। कटनी में आओ खेलें बोट प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। मतदाता जागरूकता के लिए यह प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। जिला कलेक्टर के आदेश पर यह प्रतियोगिता 22 और 23 अप्रैल को आयोजित की जा रही है। दोस्तों, अब बात आई है कटनी जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कटनी जिले के बारे में बता दें। 25 मई उन्नीस को जबलपुर से विभाजित होकर कटनी एक अलग जिला बना था। चूना नगरी व मुड़वारा के नाम से प्रसिद्ध है कटनी। महाकौशल, बुंदेलखंड और बघेलखंड संस्कृतियों का सम्मिश्रण कटनी में दिखाई देता है। रूपनार तीर्थ स्थल जो सम्राट अशोक का अभिलेख है, यह भी कटनी में ही स्थित है। कटनी के कैमूर में एसीसी सीमेंट कारखाना है। दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट है, देश की पहली किन्नर विधायक शबनम मौसी कटनी से ही चुनी गई थी। विजय राघोगढ़ प्रसिद्ध किला है कटनी में, और टीगवान जहां पर 1500 वर्ष पुराना प्राचीन मंदिर है, यह कटनी में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको कटनी जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में वन नाके बनाए गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है मुरैना। हाल ही में मुरैना में वन नाके बनाए गए हैं। रेत माफियाओं के वाहनों को ग्वालियर जाने से रोकने के लिए यह वन नाके बनाए गए हैं। दोस्तों, खास बात यह है कि इन दोनों वन नाकों को पहले बंद कर दिया गया था, पर अब फिर से चालू किया गया है। दोस्तों, अब ये वन नाके मुरैना में बनाए गए हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मुरैना जिले के बारे में बता दें। मोरों की बहुतायत के कारण इसका नाम मुरैना पड़ा है। चंबल क्वारी असन जिले में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। सिंगाजी का मेला मुरैना में ही लगता है। बामनौर औद्योगिक केंद्र और कोलारस में चीनी मिल मुरैना जिले में ही स्थित है। दोस्तों, स्वतंत्रता सेनानी रामप्रसाद बिस्मिल की स्मृति में देश का पहला शहीद मंदिर मुरैना में ही बनाया गया है। दोस्तों, घड़ियाल अभ्यारण्य मुरैना जिले में ही स्थित है। नूराबाद जो मुगल राजा जहांगीर की स्थापत्य नगरी है, यह भी मुरैना जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको मुरैना जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh में किन दो चीनी इंजीनियरों को देश छोड़ने का नोटिस दिया गया है? जिसका सही ऑप्शन है सन युवान जिंक यू मोशन। इन दोनों को चीनी नागरिकों को Madhya Pradesh साथ ही देश छोड़ने का नोटिस दिया गया है। इन दोनों चीनी नागरिकों को बहत्तर घंटे के अंदर देश छोड़ने कहा गया है। ये दोनों टूरिस्ट वीजा लेकर भारत आए थे और रीवा के पावर प्लांट में इन्हें अवैध डेमो देते हुए पकड़ा गया है। दोस्तों, अब बात आई है रीवा पावर प्लांट की, तो आपको एक इम्पोर्टेंट फैक्ट उसके बारे में बता दें। दोस्तों, हाल ही में दिल्ली के केंद्रीय सचिवालय और जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम तक मेट्रो का संचालन रीवा से उत्पन्न सौर ऊर्जा से किया गया है। रीवा प्लांट से 27 मेगावाट ऊर्जा की पूर्ति की जाती है। तो दोस्तों, आपको इतना रीवा पावर प्लांट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे साहित्य सुधाकर सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है श्याम मोहन सिरोठिया। हाल ही में श्याम मोहन सिरोठिया को साहित्य सुधाकर सम्मान से सम्मानित किया गया है। ये डॉक्टर और गीतकार हैं। इन्हें Madhya Pradesh के सागर में इस सम्मान से नवाजा गया है। उत्कृष्ट गीत लेखन के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस प्रधानमंत्री को सात देशों ने अपने उत्कृष्ट सम्मान से नवाजा है? तो इसका सही ऑप्शन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी को सात देशों ने अपने उत्कृष्ट सम्मान से नवाजा है। दोस्तों, ये भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं जिन्हें सात देशों ने अपने उत्कृष्ट सम्मान से नवाजा हो। आपको बता दें ये कौन-कौन से सात देश हैं और कौन-कौन से उत्कृष्ट सम्मान हैं इनके बारे में।
रूस ने इन्हें Order of the Saint Andrew the Apostle सम्मान से नवाजा है। यूएई ने जायद मेडल से, साउथ कोरिया ने सियोल शांति पुरस्कार से और संयुक्त राष्ट्र ने चैंपियंस ऑफ the earth से, फिलीपींस ने ग्रैंड कॉलर पुरस्कार से, अफगानिस्तान ने आमिर अमानतुल्लाह पुरस्कार से और सऊदी अरब ने किंग अब्दुल अजीज सैस पुरस्कार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को नवाजा है। तो दोस्तों, आपको इन सातों देशों के उत्कृष्ट पुरस्कार के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वोलोदिमीर जेलेंस्की किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? जिसका सही ऑप्शन है यूक्रेन। हाल ही में वोलोदिमीर जेलेंस्की यूक्रेन के राष्ट्रपति बने हैं। ये यूक्रेन के एक हास्य अभिनेता हैं। इस अभिनेता ने कोई भी राजनीतिक अनुभव पास नहीं किया है। इन्होंने चुनाव में तिहत्तर दशमलव दो प्रतिशत वोट हासिल किए हैं। दोस्तों, आपको बता दें, ये एक टीवी शो में राष्ट्रपति का किरदार निभा रहे थे, पर अब असलियत में राष्ट्रपति बन गए हैं यूक्रेन के। दोस्तों, अब बात आई है यूक्रेन की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह यूक्रेन को दर्शाती है। यूक्रेन की राजधानी है कीव, करेंसी है यूक्रेनियन रेवेनिया। दोस्तों, स्वतंत्रता सोवियत संघ से इसे 24 अगस्त 1991 में मिली थी और यूक्रेन के राष्ट्रपति यही बने हैं वोलोदिमीर जेलेंस्की। तो इतना आपको यूक्रेन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नई दुनिया द्वारा किस जिले में चलो वोट करें अभियान चलाया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। हाल ही में ग्वालियर में चलो वोट करें अभियान नई दुनिया द्वारा चलाया जा रहा है। लोकसभा चुनाव में मतदान के प्रति जागरूकता फैलाने यह अभियान चलाया जा रहा है। दोस्तों, अब बात आई है ग्वालियर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ग्वालियर जिले के बारे में बता दें। ग्वालियर किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। भारत का दूसरा सूर्य मंदिर मुरार ग्वालियर में ही स्थित है। दोस्तों, घाटी गांव में सोन चिड़िया संरक्षण अभ्यारण्य स्थापित किया गया है। तानसेन की समाधि, जयविलास पैलेस, गुजरी महल, मान मंदिर, मोती महल, सास बहू का मंदिर, ये सभी ग्वालियर में ही स्थित हैं। रानी लक्ष्मीबाई शारीरिक परीक्षण केंद्र, जो भारत का प्रथम परीक्षण केंद्र है, यह ग्वालियर में ही स्थित है। दोस्तों, गैस आधारित पहला विद्युत गृह भांडेर ग्वालियर में ही लगाया गया है। तो दोस्तों, इतना आपको ग्वालियर जिले के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, हमारे एक और सीरीज 30 इंपॉर्टेंट डेज वाली जो एक वीक में आती है, उसका तीसरा पार्ट आ चुका है, आप जाकर देखिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट और ओल्ड पेपर से रिलेटेड एक पार्ट है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।